हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत है मेरो आपकी खुकिंग चैनल रोशन डिशू पर आज की जो रहसे भी बहुत हेली होने वाली है देख कि आपको लग रहा होगा कि पालक आलू होगा सम्थिंग लेकिन आज हम आलू और चॉलाई की सबजी बनाने वाल मतलब रफली आप इसे कट कर लीजेगा मैं आपको दिखा तो यह देखिए रफली कट कर लेना है इसमें कोई मतलब यह निया कि एकदम बारी के चॉप करना है या मोटा चॉप करना है रफली इसे कट कर लेना है यह चॉलाई से मुझे खिससा आ रहा है कि मेरे सामने घर के सामने खेत हुआ करता था और यह बारीस के सीजर में अपने आप उख जाया करता है तो मम्मी हम लोग को हमेशा यह तोड़ने के लिए भेज देती थी खेतो में बहुत अच्छी सब्जी होती है इसकी तो बातो बातों में अब हम आचुके हैं में प्रोसेस के उपर कडाही ल तो अब आपको क्या करना है आलू जो है वो निकाल लेना है सारे आलू आपको टीशू पेपर पर ऐसे भी निकाल सकते हैं बचे हुए ऑईल में दो चुटकी आपको अजवाइन डाल देनी है और दो टेबल स्पून के जितना आपको चॉप लैसू रफली कट किया हुआ है ड बोले तो मतलब थोड़ा सा रफली चॉप किया हुआ प्याज है यह प्याज डालने के बाद भी आपको दो मिनट तक पकाना है ज्यादा प्राउन वगेरा करने की कोई जरूरत नहीं है अब इसमें डालेंगे एक टमाटर चॉप किया हुआ और स्वाद अनुसा नमक चॉथाई चमच गरम मसाला पाउडर और एक चॉथाई चमच की जितना आपको लाल मीज पाउड़ा डाला है कलर के लिए अच्छा सा कलर आए इसका दो चूटकी आपको हल्दी डालने हल्दी आपको ज्यादा नहीं डालनी है अब फिर से आपको एक से दो मिनट इन सारी चीज़ों को पकाना है मतलब हमें कोई मसाला तेल ऊपर छोड़ दे ऐसा कुछ नहीं पकाना बस एक से दो मिनट फिर हम इसमें यह आलू डाल देंगे जो हमने सेलो फ्राइग किये थे और इन्हें भी हम अच्छी तरह से एक दूसरे के साथ मिला लेंगे यह हो चुका है अब हम इसमें हमारे जो साग हमने जो रफली चॉप किये थे और डाल देंगे ऐसे दबा दबा के आपको डाल देना है क्योंकि बाद में जब यह गलेगी न तो अपने आपने यह बहुत कम हो जाएगी मतलब नौ के बराबर ही हो जाएगी तो फिलहाल आप दबा दबा के डाल देना है ढग देना है मीडियम फ्लेम पे दो मिनट तक पहले दो से तीन मिनट तक आपको इसे पकाना है ताकि जो यह गलने की प्रोसेस है वो सुरू हो जाए और यह थोड़ी डीप हो गये मतलब गल चुकी है अब हम थोड़ा सा आलू और यह सारी अब गलने लगएगा ये तो यह मैंने मिला लिया है फिर से आपको इसे ठक देना है और मीडियम फ्लेम पे ही goes करना है जब तक ही साग पकना जाए ह Care साग पकचुका है और फिर्र आपको ड़कन अटा देना है लग भगAK 5 से 6 मिनट और आपको पकाना है लो मीडियम फ्लेम तो प्लेटिंग मैंने कर दी है शुरू आप इसे रोटियों के साथ इंजॉय कर सकते हैं अगर यहां तक आ गए है रेसिपी देखते देखते तो लाइक करके जाएगा अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी रेसिपी अच्छी नहीं तो डिसलाइक भी कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है थैंक यू सो मुच फॉचिंग मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो एक नए रेसिपी के साथ